देश में लोकसभा चुनाव की तारिखों का अप एलान हो चुका है इस बार चुनाव कुल साथ चर्णों में होने वाले हैं देली में मुखे चुनाव आयोक की प्रस कॉन्फरेंस के बार बिहार में निर्वाचन अधिकारी एल चार शी निवास ने प्रस कॉन्फरेंस कर इसकी जानकारी दी आपको बता दें कि बिहार में कुल 40 लोकसभा सीटू पर कुल साथ चर्णों में चुनाव होंगे आपको बता दें कि इस लोकसभा चुनाव के दौरान बिहार में करीब 7,6,0,000,000 बंदाता होट देंगे इनमें 3,73,7,904 मेल जबकी 3,32,9,468 फीमेल वोटर्स हैं इस वीडियो के माधियम से हम आपको बताएंगे कि आपके गया लोकसभा च्षेत्र के बारे में वहाँ नॉमिनेशन से लेकर कब होंगे चुनाव इसकी भी पूरी जानकारी आपको देंगे इस से पहले आपको बता दें कि बिहार में 11 अपरील को पहले चरन का जो चुनाव होगा उसमें बिहार की 4 सीटो पर वोटिंग होगी वहीं दुसरी चरन याने 18 अपरील को 5 सीटो पर मद्दान डाले जाएंगे 23 अपरील को 30 चरन की चुनाव में 5 सीटो और 29 अपरील को 4 चरन में 5 सीट पांचवे चरन यानि 6 माई को भी 5 सीटो पर मद्दान होगा वहीं 6 चरन 12 माई को 8 सीटो पर वोटिंग होगी जबकि 7 चरण में 19 मैं को 8 सीटों पर सिनाव की प्रक्रिया चलेगी अब आपको बता दें कि बिहार में आपके गया लोग सभास सीट की चिनावी तालीखों के बारे में गया लोग सभासीद के लिए पहले चरण में यानि 11 अप्रिल दिन गुरुवार को चुनाव होगे इसके लिए अधिसुषना 18 मार्च को जारी होगी वही नामनकन दाखिल करने की अंतिमतिक तिथी 25 मार्च है इसके बाद नामनकन की जाँ 26 मार्च को होगी जबकि उमिद्वारो द्वारा नामनकन वापस लिये जाने की तारिक 28 मार्च तैगी गई है इसके बाद यहाँ 11 अप्रिल को वोट डाले जाएंगे वही इन वोटर की गिंती 23 माई को की जाएगी मालूम हो कि गया लोग सभाद छेटरी में कुल 16,98,772 वोटर्स हैं 2014 में हुए पिछले लोग सभाद चराओं में यहाँ से बिजेपी की हरी मांजी ने आरजेडी के राम जी मांजी को हराया था